दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ मंथन के इस खास एपिसोड में दोस्तों आपका स्वागत है। आज न्यूज़ मंथन में हम चर्चा इस बात की कर रहे हैं कि किस तरह हमारे देश के जो नेता हैं, खासकर विपक्ष के नेता, वो कैसे अचानक सुर बदल देते हैं। उनके कमिटमेंट, उनकी वैचारिकता, उनकी राजनीतिक सोच, सब कुछ अचानक लगता है कि पलट गई है। जैसे लगता है कोई चवन्नी इधर से उधर हो गई है, पलटी मार गई है। चवन्नी का इसलिए मैंने जिक्र किया, मैं किसी और चीज का भी जिक्र कर सकता था, लेकिन 25 महीने पहले chaudhary charan singh, देश के पूर्व प्रधानमंत्री के पोते, पौत्र और राज्यसभा के मौजूदा सदस्य, आरएलडी के अध्यक्ष जयंत सिंह ने, जयंत चौधरी कह सकते हैं उनको, चौधरी जयंत सिंह ने ये कहा था कि जब पूछा गया उनसे कि क्या आप दूसरी तरफ भी जा सकते हैं, यानी एनडीए की तरफ जा सकते हैं, समाजवादी पार्टी के साथ अलायंस का मामला था, 2022 का चुनाव से पहले की संभवतः बात है, तो उन्होंने कहा कि मैं कोई चवन्नी थोड़े हूं कि पलट जाऊं इधर से उधर। और दोस्तों कैसी विडंबना है, कैसा संजोग है कि अब वो पलटते नजर आ रहे हैं। आज उन्होंने राज्यसभा में कहा, प्रधानमंत्री की प्रशंसा करना कोई गलत बात नहीं है किसी सांसद के लिए, किसी के लिए भी, चाहे पक्ष का हो या विपक्ष का हो, किसी मुद्दे पर हो सकता है प्रधानमंत्री ने अच्छा काम किया हो तो उसकी प्रशंसा कर दें। लेकिन उन्होंने कहा, अपने दादा से कंपेयर करते हुए प्रधानमंत्री Modi को, उन्होंने कहा कि Modi जी की सरकार में, मौजूदा जो सरकार है उसमें chaudhary charan singh की नीतियों की झलक मिलती है या उनकी छवि उभरती है, कुछ इस तरह की बात उन्होंने कही। अब मैं समझता हूं कि ये दोनों के प्रति अन्याय है। Modi जी की सरकार के प्रति भी अन्याय है, जो प्रचंड बहुमत वाली सरकार है, जो दो अपना टर्म पूरा कर, कर रही है, एक टर्म पूरा हो चुका है, दूसरा टर्म पूरा होने जा रहा है, तीसरे टर्म का इंतजार है, जबकि प्रधानमंत्री chaudhary charan singh विश्वास मत भी नहीं प्राप्त कर सके थे और सरकार असमय चली गई थी, कांग्रेस ने उनसे भी ड्रॉ कर लिया था सपोर्ट। लेकिन इसके बावजूद chaudhary charan singh बिल्कुल मिजाज से और सियासत जो उनकी थी उससे बिल्कुल डिफरेंट थे। आरएसएस BJP के किसी नेता से उनकी तुलना खासकर वैचारिकी के कारण नहीं की जा सकती है। दोस्तों, प्रधानमंत्री Modi का इंटरव्यू करने का तो मुझे मौका नहीं मिला कभी, और मौका मिलेगा तो मैं जरूर करूंगा। बड़े नेता हैं देश के, प्रधानमंत्री हैं। लेकिन chaudhary charan singh, पूर्व प्रधानमंत्री chaudhary charan singh का मैंने इंटरव्यू किया था।
मैंने संभवतः दो मौकों पर उनका इंटरव्यू किया। पहला इंटरव्यू संभवतः 83 में मैंने किया था 1983 में, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। और वो एक मैगजीन के लिए किया था, जो लखनऊ से निकलती थी। शान सहारा सहारा ग्रुप ने अपना अखबार निकालने से पहले एक मैगजीन निकाला था, फोर्टनाइटली। वो पहली मुलाकात chaudhary charan singh से वन टू वन थी। और मुझे अच्छी तरह याद है कि बहुत सारी बातें हुई। उन दिनों में जनसत्ता अखबार भी छपना शुरू हुआ था, उसमें भी मैं लिखता था एक फ्रीलांसर के तौर पे। बहुत सारी बातें उनसे हुई इंटरव्यू के बाद। इंटरव्यू से पहले वो सशंकित थे, लेकिन बाद में उन्होंने बहुत सारी बातें अपनी कही और शायद थोड़ी खुशी जाहिर करते हुए मुझ पर पता नहीं क्यों उन्होंने आते समय मुझे अपनी लिखी हुई किताब भी गिफ्ट की। और वो मुझे जहाँ तक याद है इंडियन इकॉनमी पर कोई किताब थी गांधीयन ब्लूप्रिंट करके, तो और कुछ बुकलेट्स भी उन्होंने दिए। तो बिल्कुल अलग मिजाज के वो व्यक्ति थे, अलग ढंग के व्यक्ति थे। एक कमिटमेंट था उनका किसानों के प्रति, उत्पीड़ित समाज के लोगों के प्रति, खासकर पिछड़ी जातियों। लेकिन आज जयंत चौधरी ये कह रहे हैं, जो स्वयं किसान आंदोलन में इस सरकार की न जाने कितनी आलोचना कर चुके हैं, कितनी बुराई कर चुके हैं, और यही नहीं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार में ही वो लाठियां भी उन पर बरसाई गईं। जहां तक याद है हाथरस की घटना है, जब वो गए थे एक गैंग रेप पीड़िता लड़की और उसके साथ बहुत दुर्दमनीय बर्ताव हुआ था, भयानक स्थिति थी। उस मामले में पूरा देश जो है एक तरह से लोगों की भावनाएं भड़क उठी थी कि ये क्यों अमानुषिक अत्याचार किया गया है। उस मामले में वो गांव जा रहे थे, उस वक्त उन पर लाठियां बरसाई गई थी। एक बार और मुझे याद है कि उनका रास्ता रोका गया जब वो किसानों के मामले में कहीं जा रहे थे। अनेक मौकों पर उन्होंने इस सरकार की आलोचना की, लेकिन chaudhary charan singh को भारत रत्न मिलने के बाद अब उनके सुर न केवल बदल गए हैं, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि सरकार में chaudhary charan singh की छवि नजर आ रही है। तो बहुत ही दिलचस्प ये ये वाकया या बहुत दिलचस्प तस्वीरें भारत की राजनीति की उभर रही हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और जयंत चौधरी के बीच का जो गठबंधन था वो काफ़ी मजबूत माना जा रहा था, बल्कि कांग्रेस और सपा के मुकाबले इनका गठबंधन चूंकि पुराना था और लगता था कि ये कंटिन्यूटी इसमें रहेगी, इसमें एक निरंतरता रहेगी, लेकिन अब ये बात बिल्कुल साबित हो चुकी है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी को अभी तक कोई और साथी नहीं मिला है। कांग्रेस और सपा के बीच में भी गठबंधन की कोई तस्वीर अभी तक नहीं उभर पाई है। तो भारतीय जनता पार्टी के खाते में मैं समझता हूँ कि एक बड़ी उपलब्धि है ये। हालाँकि उत्तर प्रदेश में वो पहले से बहुत ताकतवर है और सच पूछिए, अयोध्या का जो मंदिर निर्माण है उसका जो लोकार्पण हुआ मंदिर का, उसके बाद तो माना यह जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में उसकी ताकत जो खासकर प्रचार जिस तरह से हुआ है, तो लोगों को प्रभावित करने में जो उसने उस्तादी दिखाई है हाल के दिनों में, उसका शायद उसको चुनावी फायदा और मिलेगा। लेकिन इसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने ये कोशिश की कि हर हालत में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट बहुल इलाकों में अपनी स्थिति को और ताकतवर मजबूत बनाने के लिए जयंत चौधरी को अपने साथ लाया जाए और फिर chaudhary charan singh को भारत रत्न देने का फैसला किया गया। इसके जरिए वो हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, इवन राजस्थान, कई प्रदेशों में जो जाट समाज है उसको प्रभावित करने की उसने कोशिश की है, क्योंकि हरियाणा में जाट समाज बहुत नाराज उससे है। तो लोकसभा चुनाव के लिए एक महत्वपूर्ण ये कदम उठाया है भारतीय जनता पार्टी ने। इसको बहुत आसानी से नहीं देखा जाना चाहिए, ये बहुत हल्के से नहीं देखा जाना चाहिए। ये सिर्फ उत्तर प्रदेश की कुछ सीटों का मसला है, ये कई प्रदेशों का मसला है। तो जयंत चौधरी जो कह रहे हैं अभी, उसको लेकर जो चवन्नी वाली बात जो उन्होंने कही, उसको लेकर काफ़ी चर्चा है मीडिया में, क्योंकि जब 2022 में उन्होंने ये कहा था कि कोई मैं चवन्नी थोड़े हूँ कि मैं पलट जाऊँ, लेकिन आज वो पलट गए हैं। अब केवल घोषणा बाकी है कि वो भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाले गठबंधन में जाएँगे। इसी तरह से दोस्तों कई और क्षेत्रों में, कई और हलकों में जो अपोजिशन के नेता हैं उनके भी बदलने की चर्चा चल रही है। और आप जानते हैं बिहार में nitish kumar पहले ही पलट गए हैं। अब संजोग देखिए कि वहां भी कर्पूरी ठाकुर को पहले भारत रत्न दिया गया और फिर nitish kumar को, nitish kumar ने पलटने का फैसला किया। हालांकि nitish kumar और कर्पूरी ठाकुर के बीच का जो रिश्ता है वो सिर्फ पार्टी के एक फॉलोअर का है। वो nitish kumar जी कर्पूरी ठाकुर के दौर में उनके फॉलोअर थे, उनके समर्थक थे, लेकिन कर्पूरी जी के जो पुत्र हैं वो जरूर nitish kumar जी की पार्टी के मेंबर हैं और राज्यसभा में सदस्य भी हैं, रामनाथ ठाकुर जी। तो ये सब जो भारतीय जनता पार्टी कदम उठा रही है बड़े दिलचस्प उठा रही है। देखना है कि उत्तर प्रदेश में, बिहार में इन कदमों का क्या असर पड़ता है, दूसरे प्रदेशों में क्या पड़ता है। लेकिन एक बात तो बिल्कुल साफ है कि विपक्ष जो है वो लगातार कमजोर होता नजर आ रहा है। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।